बोलो श्री अनंत भगवान की जै आज अनंत चतुरदशी के दिन भगवान श्री हरी को याद करते हुए उनके सभी अफ़तारों को ध्यान में रखते हुए ये बजन प्रस्तुत कर रही हुए लेकिन पहले कृपया मेरे चैनल लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद अधर्म का नाश करने को श्री हरी ने लिए कितने अवतार कभी वो मचली बने तो कभी लिया उन्हों ने वामन अवतार अधर्म का नाश करने को श्री हरी ने लिए कितने अवतार मतस अवतार लेकर प्रभू ने वेदों को बचाया था हम लोगों को उन्होंने शिक्षा का मूल बताया था मतस अवतार लेकर प्रभू ने वेदों को बचाया था हम लोगों को उन्होंने शिक्षा का मूल बताया था वरा अवतार लेकर प्रत्वी को बचाया था हम को भूमी का महतवेस रूप में समझा या था हमको भूमी का महत्विस रूप में समझाया था समुद्र मंतन के समे समुद्र मंतन के समे प्रभु ने कच्छ पवतार लिया अपने बल को सही समे पर उप्योग करना सिखा दिया अमर नहीं है कोई भी नरसें बनकर बतलाया है अमर नहीं है कोई भी नरसें बनकर बतलाया है मित्यू निश्चित है हिरना कच्छप का बद कर दिखलाया है गमंड विनाश का कारण है गमंड विनाश का कारण है पगपर पर समझाया है वामन अवतार लेकर प्रभू ने बली का घमंड मिटाया है अहंकार मिटाने को प्रभू ने फिर अवतार लिया परशु राम बन कर कितने क्षत्रियों का संहार किया शेराम का अवतार लेकर रावन का थावद किया मर्यादा में रहना हर मानव को उन्होंने सिखा दिया श्री क्रिश्न के रूप में प्रभू ने हम पर फिर से एक उपकार किया अरजुन को उपदेश दे कर जीना हम को सिखा दिया बगवान बुद के अवतार में फिर प्रभू ने जनम लिया अहिंसा परमधरम है हम को ये उपदेश दिया सुना है प्रभू अब लेंगे कल युग में कल की अवतार काल का होगा अंत और कृतग होगा ये संसार काल का होगा अंत और कृतग होगा ये संसार